भारतीय जनता पार्टी किसी भी कीमत पे अपनी जीत के लिए उसको अब कोई फिक्र नहीं है। भाजपा को पता है कि हम करना तमिल तेलंगाना में अब कहीं नहीं है। ये एक बात छन के आ रही है कि भाजपा चाहती है कि वहां पे कांग्रेस न जीत पाए। तेलंगाना में जातीय आधार पे जबरदस्त पोलराइजेशन करने की कोशिश की जा रही है। प्रधानमंत्री जी लगातार वहां पे पिछड़े की बात कर रहे हैं। जो प्रधानमंत्री ये कहते हैं कि देश में जाति नाम की कोई चीज नहीं है, लेकिन वो तेलंगाना में पिछड़ों पे बहुत ज्यादा विश्वास कर रहे हैं और यहां तक कहें कि भाजपा के लोग कह रहे हैं कि ओबीसी चीफ मिनिस्टर हम देंगे तेलंगाना में। कि आपने bahujan samaj पार्टी का नाम लिया और बसपा वहां पे चुनाव लड़ रही है, लेकिन अभी तक जितना मतलब कि गंभीर विश्लेषण जो अभी तक हुआ है उसमें चार पार्टियों की प्रेजेंस वहां बहुत महत्वपूर्ण तरीके से अखबारों में चर्चा का विषय है। भारतीय जनता पार्टी, कांग्रेस और kcr की पार्टी और प्लस असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी जो हैदराबाद शहर में अपना प्रेजेंस रखती है। हम सिर्फ ये नहीं कहेंगे कि राहुल गांधी सिर्फ एक्टिव हैं, बेसिकली वहां पे प्रधानमंत्री जो है कर्नाटक की भाजपा के हार के बाद किसी न किसी तरीके से तेलंगाना में भाजपा अपना प्रेजेंस रखना चाहती है कि साउथ का द्वार टोटली ना बंद हो।
हम्म, हम्म। कल तेलंगाना में चुनाव के साथ पांच राज्यों का विधानसभा चुनाव संपन्न हो जाएगा। तीन तारीख को इसका रिजल्ट आना है। तेलंगाना में राहुल गांधी काफी काफी एक्टिव रहे हैं, kcr की सरकार वहां पे है और बसपा भी काफी वहां प्रचार हुआ। आर एस प्रवीण के नेतृत्व में बसपा भी खूब वहां पे धुआंधार प्रचार किया है। व्यक्तिगत रूप से तेलंगाना की राजनीति में मेरे, में मुझे बहुत ज्यादा जानकारी नहीं है, लेकिन एक दक्षिण का महत्वपूर्ण राज्य है। संजीव जी हमारे साथ हैं पूरे शोध के साथ कि क्या होगा तेलंगाना में, किसका पलड़ा भारी, संजीव जी से समझते हैं। दोस्तों, रतनलाल बोल रहा हूं और आप देख रहे हैं ambedkarnama। सीधे चलते हैं संजीव जी से, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, लेखक हैं, उनसे कोशिश करते हैं जानने के लिए कि तेल-, तेलंगाना का जो सोशल कॉम्पोजिशन है, क्या मुद्दे वहां पे होंगे, सोशल कॉम्पोजिशन क्या है और किसके जीतने की संभावना है। स्वागत है संजीव जी, नमस्कार जी, बताएं।
नमस्कार सर। देखिए, तेलंगाना के चुनाव के मद्देनजर एक चीज हमें ध्यान रखना होगा कि जितना प्रधानमंत्री का दौरा हुआ है और जिस ढंग से नरेंद्र मोदी जी ने तेलंगाना के चुनाव को बहुत गंभीरता से लिया है, तो हम सिर्फ ये नहीं कहेंगे कि राहुल गांधी सिर्फ एक्टिव हैं।
हम्म, हम्म।
बेसिकली वहां पे प्रधानमंत्री जो है कर्नाटक की भाजपा के हार के बाद किसी ना किसी तरीके से तेलंगाना में भाजपा अपना प्रेजेंस रखना चाहती है कि साउथ का द्वार टोटली ना बंद हो। और आपको याद होगा कि तेलंगाना राज्य में एक इनके विधायक हैं टी राजा सिंह, जो हमेशा अपने भड़काऊ बयान के लिए या मतलब कि एंटी मुस्लिम बयान के लिए जाने जाते हैं, और वो तेलंगाना राज्य से में ही विधायक हैं भारतीय जनता पार्टी के शायद, और अभी शायद इस बार चुनाव लड़ रहे हैं।
हम्म।
तो तेलंगाना भाजपा के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण है और तेलंगाना kcr के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण है, जो राष्ट्रीय स्तर पे अपना प्रेजेंस दिखाने के लिए आ, आ, <clears throat> जो टीआरएस का नाम बीआरएस कर लिया था, तेलंगाना राष्ट्र समिति का नाम भारत राष्ट्र समिति कर लिया था। तो मुख्य रूप से तेलंगाना चुनाव में अगर ब्रीफली हम देखेंगे तो सबसे पहले तो ये है कि आपने बहुजन समाज पार्टी का नाम लिया और बसपा वहां पे चुनाव लड़ रही है, लेकिन अभी तक जितना मतलब कि गंभीर विश्लेषण जो अभी तक हुआ है उसमें चार पार्टियों की प्रेजेंस वहां बहुत महत्वपूर्ण तरीके से अखबारों में चर्चा का विषय है। भारतीय जनता पार्टी, कांग्रेस और kcr की पार्टी और प्लस असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी जो हैदराबाद शहर में अपना प्रेजेंस रखती है। और तेलंगाना इसलिए महत्वपूर्ण है, एक चीज ध्यान रखिएगा कि तेलंगाना में 12% मुस्लिम आबादी भी है और हैदराबाद शहर से अलग भी जो दूसरे जिले हैं वहां पे मुसलमान कहीं पे 8% है, कहीं 10% है और कई जिलों में 10 से 12% मुस्लिम अपना प्रेजेंस रखते हैं, तो मुस्लिम वोटर भी वहां पे है।
हम्म, हम्म।
अब सवाल यह है कि जो तेलंगाना चुनाव हो रहा है उसमें मुद्दे क्या हैं। देखिए, मुद्दा सबसे बड़ा तेलंगाना चुनाव में है, kcr तो लगातार बोल रहे हैं कि 10 साल में जितने वेलफेयर की स्कीम हमने लाए और खास करके फार्मर वेलफेयर की स्कीम जो हम लेके आए हैं उसका कोई मुकाबला देश में नहीं है। जैसे <clears throat> रायथू किसान बंधु रायथू योजना जिसमें दस हजार रुपया प्रति एकड़ उन्होंने देने की घोषणा ही नहीं की, उसको सफलतापूर्वक दिया भी और नियर अबाउट सालाना पंद्रह हजार करोड़ रुपए का इंसेंटिव उन्होंने फार्मर्स को दिया। उड़ीसा ने भी करी और लेकिन जो सबसे बड़ा मसला जो इस चुनाव में बना है वो दो इंपॉर्टेंट मसला इस चुनाव में देखा जा रहा है कि तेलंगाना में जातीय आधार पे जबरदस्त पोलराइजेशन करने की कोशिश की जा रही है। प्रधानमंत्री जी लगातार वहां पे पिछड़े की बात कर रहे हैं। जो प्रधानमंत्री ये कहते हैं कि देश में जाति नाम की कोई चीज नहीं है, लेकिन वो तेलंगाना में पिछड़ों पे बहुत ज्यादा विश्वास कर रहे हैं और यहां तक कहें कि भाजपा के लोग कह रहे हैं कि ओबीसी चीफ मिनिस्टर हम देंगे तेलंगाना में। और जो सबसे बड़ी बात है कि प्रधानमंत्री जी ने दलित वोटों में वहां डिवीजन कराने के लिए माला और मडिग्गा, जो दो इंपॉर्टेंट जातियां तेलंगाना के अंदर हैं, उनके बीच डिवीजन कराने की कोशिश करी।
हम्म।
मडिग्गा टोटल दलित आबादी के वहां 50% है और वो सरकारी नौकरियों में वंचित रहे हैं। मतलब ये होता है कि कहा जाता है कि जो माला जाति है वो सरकारी नौकरियों के क्रीम खाना ज्यादा खा चुकी है और मडिग्गा जो है वो वंचित रहे हैं। तो प्रधानमंत्री जी ने एक नए तरीके से वहां एक शगुफा छोड़ा है कि हम सब कैटेगरी, कैटेगरी, जो सब कैटेगरी भी बनाएंगे, हम इस पे विचार करेंगे, मडिग्गा कम्युनिटी रह गई, तो यानी कि कास्ट बहुत बड़ा फैक्टर बनाया गया है। और राहुल गांधी ने भी ओबीसी का और जो दलित फैक्टर ये जो है तेलंगाना में बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है, उसको उठाया है। अब ये आखिर ये फैक्टर क्यों उठाया गया, ये जरा देखने वाली बात होगी। वो इसलिए उठाया गया है कि इसमें निश्चित रूप से kcr के वेलफेयर स्कीम का कोई काट नहीं है और तभी सारी पार्टियों ने कहा, जैसे कांग्रेस ने कहा है कि kcr अगर दस हजार दे रहे हैं तो हम किसानों को पंद्रह हजार देंगे साल में प्रति एकड़, उन्होंने कांग्रेस ने कहा है।
हम्म।
तो मतलब है कि वेलफेयर में जो kcr ने दिया है उससे आगे की घोषणा करी, करनी, करने की बात दूसरी पार्टियों ने करी है, उसमें कांग्रेस प्रमुख है। लेकिन जो सबसे बड़ी बात यह आ रही है कि जो kcr जिस जाति के हैं, विलम्मा कास्ट है, विलम्मा जैसे नॉर्थ इंडिया एक पिजेंट्री कास्ट है और किसानी करती है, किसानों की खेती है। और लोग ये भी बोलते हैं कि जो kcr की जो रायथू जो किसान जो से को इंसेंटिव देने की योजना है उसका बहुत बड़ा बेनिफिट इस कास्ट को मिला है, क्योंकि इनके पास लैंड ओनिंग बहुत ज्यादा है विलम्मा कास्ट के पास। तो उसका फायदा निश्चित रूप से kcr की जाति को मिली है। और जो तमाम दूसरी जातियां जो थोड़ा लैंडलेस रही है, जिनके पास कम जमीन है, वो इसका कम फायदा उठा पाए हैं। तो उनको ये कहीं ना कहीं लगता है कि चूंकि हमारे पास लैंड कम है इसलिए हम डिस्क्रिमिनेट हुए हैं इस योजना में। दूसरा, बाकी राज्यों की तरह ही तेलंगाना में कास्ट फैक्टर है और डोमिनेंट विलम्मा जो है दूसरी जातियों को दबाने के लिए थोड़ा सा इनके खिलाफ काफी शिकायतें भी आती रही है। और कांग्रेस ने तो यहाँ तक की योजना घोषणा, मतलब कि कांग्रेस जिस ढंग से इन्होंने इश्यूज भी बनाया कि दलित उत्पीड़न जो तेलंगाना के अंदर में इस जाति का एक इंपॉर्टेंट रोल है और इस पे कांग्रेस को काफी मदद मिला है। लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट इशू जो तेलंगाना में बना है वो बना है भ्रष्टाचार। और लगातार kcr पे भ्रष्टाचार के बड़े बड़े आरोप लगा रहे हैं। और एक है सिंचाई परियोजना, डैम का जो परियोजना है उसका नाम मैं एग्जैक्ट भूल रहा हूं, श्रृंगमाल्लू या ऐसा कुछ कोई डैम परियोजना है, उसमें kcr पे एक लाख करोड़ रुपए का ये परियोजना में भारी भ्रष्टाचार के आरोप लगे हैं, क्योंकि कई जगह से वो डैम के कंस्ट्रक्शन में घटिया हुई, घटिया सामग्री इस्तेमाल किया गया है और उसमें घटिया कंस्ट्रक्शन के साथ साथ घटिया डिजाइन भी किया गया है। तो इस पे को राहुल गांधी ने मुद्दा बनाया और लोगों में बड़ा इंपॉर्टेंट मुद्दा बना। और लगातार ये आरोप लगाया जा रहा है कि kcr तो बहुत बड़े फार्म हाउस में रहते हैं, लाविश जिंदगी जीते हैं, जिंदगी लोगों के साथ उनका कोई वास्ता नहीं रहा है।
और जो सबसे बड़ी बात आ रही है कि हर तरफ से ये छन के आ रही है कि तेलंगाना में कांग्रेस बहुत तेजी से आगे बढ़ रही है, एक इंपॉर्टेंट खबर आ रही है।
हुँ।
और उसका एक कारण, बहुत बड़ा कारण ये बन रहा है, भ्रष्टाचार को लेकर जो कांग्रेस ने एक इशू उठाया है, सोशल जस्टिस का जो इशू उठाया है, और कांग्रेस की तरफ दलित मोबिलाइजेशन का जो एक जो फैक्टर माना जा रहा है कि कांग्रेस का दलित मोबिलाइजेशन भी है, और पड़ोस में जो कर्नाटक के अंदर जो कांग्रेस ने अभी जो कई स्कीमें लागू करी है, जो तेलंगाना के पड़ोसी राज्य है कर्नाटक, वहां पे जो इस और कई तेलंगाना में कर्नाटक के बहुत सारे कांग्रेस के लीडरों ने कैंप भी किया और कैंपेन में लोगों को बताया कि हम लोग कर्नाटक में क्या क्या करने जा रहे हैं, क्या किया पिछले दो तीन महीनों में, और वो हम तेलंगाना में कैसे उसको लागू कर सकते हैं, तो इसका इंपैक्ट पड़ा है। तो ये जो सारी चीजें हैं उससे कहीं ना कहीं अब ये एक संभावना बन रही है कि सीधी लड़ाई kcr वर्सेस कांग्रेस है। असदुद्दीन ओवैसी और भारतीय जनता पार्टी सिर्फ अपनी अस्तित्व की लड़ाई तेलंगाना में लड़ रहे हैं। असदुद्दीन ओवैसी हैदराबाद शहर में ही है, उन्होंने जितने कैंडिडेट खड़ा किए हैं बारह चौदह पंद्रह जितने भी किए होंगे उसमें साठ से सत्तर परसेंट मुस्लिम कैंडिडेट उतारे हैं। भारतीय जनता पार्टी पूरे प्रदेश में लड़ रही है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के बारे में अब ये एक बात उठ रही है कि भारतीय जनता पार्टी किसी भी कीमत पे अपनी जीत के लिए उसको अब कोई फिक्र नहीं है। भाजपा को पता है कि हम तमिल तेलंगाना में अब कहीं नहीं है। ये एक बात छन के आ रही है कि भाजपा चाहती है कि वहां पे कांग्रेस ना जीत पाए। अब कांग्रेस ना जीतेगा तो कौन जीतेगा? kcr जीतेंगे।
हुँ।
kcr अगर जीतेंगे तो क्या होगा? kcr एक रीजनल ग्रुप है। कल को 2024 में अगर किन्हीं परिस्थितियों में kcr की मदद चाहिए होगी तो मोदी साहब उसकी मदद ले सकते हैं kcr की। तो अभी तेलंगाना की स्थिति यह है, और कहीं ना कहीं एक इंफॉर्मेशन ये भी आ रही है कि kcr को बहुत टफ कंपटीशन का सामना करना पड़ रहा है। कांग्रेस तो बहुत भयभीत है और कांग्रेस ने कहीं ना कहीं अभी तक kcr पे आंशिक बढ़त बना रखी है।
अच्छा।
जी।
एक स ए 119 सीट है ना वहाँ पे?
हाँ, 119 सीट है और 119 सीट में <clears throat> जो क्या कहा जाता है, एक सीट शायद या दो सीट कांग्रेस ने कम्युनिस्टों के लिए छोड़ी है और kcr शायद सारी सीटों पर लड़ रहे हैं, भाजपा शायद सारी सीटों पर लड़ रही है।
हुँ। हुँ।
और सबसे बड़ी बात है कि एक और बड़ा है कि मुस्लिम आबादी 12% होने के बावजूद kcr ने शायद तीन या चार मुस्लिमों को टिकट दिया है, कांग्रेस ने छह मुस्लिमों को टिकट दिया है। आ, बाकी जो तमाम जो है चुनाव का मुद्दा जो है, हिंदुओं के अंदर जो सब कैटेगराइजेशन, जो सब कैटेगरी है, कैटेगरी है, उनका मोबिलाइजेशन, कास्ट फैक्टर, भ्रष्टाचार, ये मुद्दा बना हुआ है।
हुँ, हुँ।
और 10 साल के शासन के बाद kcr को अब बहुत टफ कंपटीशन का सामना करना पड़ रहा है। अब अगर यहाँ कांग्रेस जीतती है, जो भाजपा नहीं चाहती है, बेशक भाजपा हार जाए, भाजपा चाहती है kcr जीत जाए, क्योंकि कांग्रेस का तेलंगाना में जीत का मतलब है कि पड़ोस के आंध्र प्रदेश में कांग्रेस धीरे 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 फिर मजबूत हो सकती है।
हम्म। हम्म।
और चूंकि जगन मोहन रेड्डी हो चाहे टीडीपी हो, भाजपा तो आंध्र में है नहीं, तो जगन मोहन रेड्डी भी किसी जंचर पे आके BJP के साथ जाएंगे, अभी चल ही रहे हैं साथ साथ, और कल को टीडीपी भी, भी अगर आती है तो भी BJP के साथ जा सकती है।
हम्म।
तो तेलंगाना की हार मतलब कि संभव बनाने के लिए BJP हर प्रयास कर रही है। बेशक BJP को दो सीट आए, बेशक चार सीट आए, BJP चाहती है कि वहां पे अगर हम नहीं तो कांग्रेस भी नहीं, kcr आ जाए।
तो ये जगन मोहन रेड्डी की पार्टी भी तो वहां चुनाव में होगी।
नहीं, जगन मोहन रेड्डी का उतना प्रेजेंस नहीं है, थोड़ा बहुत लड़ रहे होंगे, लेकिन उनका तो कहीं जिक्र भी नहीं आ रहा है कि जगन मोहन रेड्डी का जो वाईएसआर कांग्रेस का कोई प्रेजेंस है। और जगन मोहन रेड्डी की जो सिस्टर है पीछे, शर्मिला नाम है उनका या क्या नाम है मैं भूल रहा हूँ, सोनिया गांधी से मिलके भी आई थी, वही तेलंगाना यूनिट देखती थी इनफैक्ट जगन मोहन रेड्डी की जो सिस्टर थी, लेकिन वो पीछे सोनिया गांधी से आई थी, तो ये भी चर्चा हो गई थी कि शायद वो कांग्रेस ज्वाइन करेंगी।
हम्म, हम्म।
अब ज्वाइन किया कि नहीं मुझे एग्जैक्ट नहीं पता, लेकिन ये चर्चा थी कि शायद वो कांग्रेस ज्वाइन करेंगे और तेलंगाना में अपना भूमिका निभाएंगी, जो जगन मोहन रेड्डी की बहन थी। लेकिन कुल मिला के वहां लड़ाई कांग्रेस और kcr के बीच ही है, ये तो आप मान के चलिए। बाकी तो सब वो है, फैक्टर है, किसी को हराने के लिए कोई काम कर रहा है, किसी को कोई जिताने के लिए काम कर रहा है। असदुद्दीन ओवैसी के बारे में लगातार कहा ही जाता है कि भारतीय जनता पार्टी की बी टीम है, भारतीय जनता पार्टी की मदद करते हैं, भड़काऊ भाषण देते हैं, हिंदू मुस्लिम ध्रुवीकरण के लिए बाकायदा वो काम करते हैं, और उस ध्रुवीकरण और उनके भड़काऊ भाषण से अल्टीमेट भाजपा को ही मदद मिलती है और किसी राजनीतिक दल को मदद नहीं मिलती है। मेरा ये मानना है, सारे देश का मानना है, जो थोड़ा बहुत भी सेकुलर पॉलिटिक्स में विश्वास रखते हैं कि उनको पता है कि ओवैसी साहब का जो भाषण है वो अल्टीमेट BJP को मदद करता है।
आर एस प्रवीण एक बड़ा नाम है, फॉर्मर आईपीएस ऑफिसर हैं और बीएसपी के अध्यक्ष भी हैं और काफी उन्होंने कैंपेन किया है।
जी जी जी।
बीएसपी का क्या प्रेजेंस होगा वहां?
देखिए मेरी बात सुनिए, जो भारतीय जनता पार्टी का जिस ढंग से, जैसे हम लोग तो आ, आ, वहां पे मौजूद नहीं है, आ, लेकिन जिस ढंग से बीएसपी की चर्चा नॉर्दर्न मध्य प्रदेश में थी, नॉर्थ के मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश के ऊपरी हिस्से में जिस ढंग से बीएसपी की चर्चा हुई, जिस ढंग से राजस्थान के पूर्वी राजस्थान के इलाकों में बीएसपी की चर्चा है, और मतलब अभी भी बीएसपी को कोई राजस्थान में ऐसा नहीं कर सकता कि बीएसपी जीरो है। अभी भी मतलब कि चर्चा के बाद ये आता है कि बीएसपी के दो विधायक भी जीत सकते हैं, तीन विधायक भी जीत सकते हैं, बेशक वो जीतने के बाद कांग्रेस में चले जाएं या कहीं और अपना दामन थाम लें, लेकिन आज भी बीएसपी फैक्टर राजस्थान के अंदर है।
हम्म, हम्म।
और जो खास करके भरतपुर से नीचे वाला जो है और ओल्ड वोटर्स जो है ईस्टर्न राजस्थान के जो ओल्ड जो मतलब कि 50 के ऊपर के अभी जो राजस्थान में जब चर्चा हो रही थी कि 50 के ऊपर के जो वोटर्स हैं वो बीएसपी के साथ हैं, जो पहले बीएसपी के कैडर रहे। हाँ, यंग वोटर जो थे, जहां से जो मतलब मैंने जितने भी लोगों से बात करी कि यंग वोटर्स जो थे वो कहीं ना कहीं बीएसपी से टूट के चंद्रशेखर आजाद की तरफ जा रहे थे। चूरू में, सीकर में, कई जिलों में मेरी जब बात हुई तो उन्होंने कहा कि जो थर्टी के हैं, ट्वेंटी फाइव के जो वोटर्स हैं, जो पहले बीएसपी के साथ अपना जुड़ाव रखे हैं, जिनकी फैमिली, वो चंद्रशेखर आजाद की तरफ थोड़ा मूवमेंट था उनका। मध्य प्रदेश में भी सपा और बसपा का मूवमेंट इधर जो मध्य प्रदेश से लगते हुए, जो उत्तर प्रदेश से लगते हुए जो जिले हैं, जैसे बांदा हो, बांदा के साथ लगते हुए जिले, इधर झांसी के साथ लगते हुए जो जिले थे, जहां पे इन दोनों का प्रेजेंस पहले मेरा वहां चर्चा होती रही। लेकिन तेलंगाना में मीडिया में भी बीएसपी का प्रेजेंस नहीं दिख रहा है।
हम्म।
मीडिया के अंदर भी मैं बड़ा ध्यान से जब कवरेज देख रहा हूं तो ये चार लोगों की चर्चा है। तो अब या तो या तो कारण है कि देखिए अभी तो प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष वहां पे रेवनाथ रेड्डी हैं या पता नहीं क्या नाम है, लेकिन इससे पहले जो तेलंगाना के जो कांग्रेस अध्यक्ष थे वो दलित कम्युनिटी से थे और उन्होंने खासा मोबिलाइज किया था तेलंगाना में दलितों को कांग्रेस के अंदर। और मुझे कहीं ना कहीं लग रहा है कि चूंकि खड़गे पड़ोस के एकदम कर्नाटक से है, अगर आप देखेंगे तो तेलंगाना से लगता है कर्नाटक स्टेट है और खड़गे नॉर्थ कर्नाटक से ही है, जिसको कह सकते हैं कि बॉम्बे कर्नाटक या हैदराबाद कर्नाटक जो होता है, जिसको ओल्ड में बोलते थे, ये बॉम्बे कर्नाटक हैदराबाद कर्नाटक है जो उत्तरी इलाका है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो खड़गे का भी इम्पैक्ट कहीं कांग्रेस के पक्ष में वहां आ रहा है तेलंगाना के अंदर कि खड़गे एक दलित है, राष्ट्रीय अध्यक्ष बने हैं, तो उसका फायदा निश्चित रूप से कांग्रेस को मिल रहा है। तो मैं ईमानदारी से बोलूंगा कि बहुजन समाज पार्टी के बारे में मुझे बहुत ज्यादा जानकारी नहीं है ताकि मैं कुछ बोल सकूं कि वहां पे क्या स्थिति रही।
संजीव जी, एक ये माना जा रहा है कि बीजेपी और जो kcr है, बीआरएस, उनके बीच कुछ आपसी अंडरस्टैंडिंग, बीच में भ्रष्टाचार का मामला भी आया था और तमाम ये सब हुआ था, फिर वो मामला दब गया।
जी,
क्या अंडरस्टैंडिंग है?
देखिए, आपने बड़ी इंपॉर्टेंट सवाल पूछा कि आखिर बीआरएस और भाजपा के बीच क्या अंडरस्टैंडिंग है। तो देखिए, आपने भ्रष्टाचार की भी बात करी तो बेसिकली मसला वहीं पे जाके अटक रहा है कि दिल्ली का जो शराब घोटाले में कहीं ना कहीं एक दक्षिण लॉबी का नाम आया था और दक्षिण लॉबी में कहीं आपको याद होगा कि इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट ने kcr की बेटी को पूछताछ के लिए दिल्ली कॉल किया था और उस दौरान kcr की बेटी ने वहां यहाँ शक्ति प्रदर्शन करने की भी कोशिश करी थी और <clears throat> कहा जाता कि आम आदमी पार्टी का जो शराब पॉलिसी में इनका इंपॉर्टेंट रोल था और कहीं ना कहीं तार जो है kcr की सुपुत्री और एक और कोई जगन मोहन रेड्डी के एक सांसद थे जिनकी शायद उनके बेटे की गिरफ्तारी हुई थी इस मामले में, उनके बेटे की शायद गिरफ्तारी हुई थी जगन मोहन रेड्डी।
हम्म।
तो कुछ दक्षिण के लॉबी की इसमें घुसपैठ थी इस पॉलिसी को बनवाने में उनको उनका सहयोग लिया गया था और ईडी के निशाने पे ये लोग थे, उसमें केसीआर की बेटी और एक टीडीपी सांसद के फैमिली थे निशाने पे। तो उसके बाद <clears throat> कहा जाता है उसी समय ये सूचना आई थी छन के कि केसीआर और भारतीय जनता पार्टी के बीच एक समझौता हुआ है और यहाँ तक कहा गया था कि केसीआर जो है कुछ महाराष्ट्र के इलाके में जो लगातार दौरे कर रहे हैं और किसानों के बीच, तो वो दौरा भी भारतीय जनता पार्टी के कहने पे उन्होंने शुरू किया था और वहां पे खुद एक दो बार गए, वहां पे लोगों को भीड़ जुटाने की कोशिश करी। तो वो चाहते थे कि इस बेल्ट में शरद पवार और आ, क्या कहा जाता है कांग्रेस के बीच जो किसानों के बीच जो एक पैठ है उसको किसी ढंग से केसीआर तोड़े। तो ये लगातार एक मतलब की संभावना जताई जा रही थी कि केसीआर ने अंदर खाते BJP के साथ एक साठगांठ की है, क्योंकि आम आदमी पार्टी के तो बड़े नेता सारे अरेस्ट हो गए, मनीष सिसोदिया भी अरेस्ट हो गए, संजय सिंह भी शराब घोटाला में अरेस्ट हो गए, दो बड़े नेता इस इस लिकर पॉलिसी में ही फंस गए। तो जितना कुछ संजय सिंह के ऊपर आरोप है उतना ही आरोप सेम आरोप उन पे है, केसीआर की बेटी पे है। लेकिन केसीआर बेट, की बेटी को ईडी ने, आपने ध्यान दिया होगा कि ईडी अब ना बुला के पूछताछ कर रही है ना उनको गिरफ्तार कर रही है। तो ये इस कारण इस ये भी इस इलेक्शन में एक बहुत बड़ा वहां पे चर्चा का विषय है कि आखिर इसे ही कारण से शक किया जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी जो है केसीआर की मदद कर रही है और केसीआर जो है वो चुनाव जीत जाए ताकि 2024 में परिस्थितियां BJP के अनुकूल बना रहे, क्योंकि BJP को इतना पता है कि फिलहाल वो तेलंगाना के अंदर हैदराबाद अगर एरिया को छोड़ दिया जाए तो वहां पूरे तेलंगाना में भाजपा की प्रेजेंस न के बराबर है। हालांकि भारतीय जनता पार्टी ने वहां ओबीसी कार्ड खेला और पहले जो उनके जो प्रदेश अध्यक्ष थे जिनको केसीआर ने अरेस्ट भी कर लिया था, बंदी संजय संजय कुमार को एक पेपर के लीक के मामले में अरेस्ट किया था। बंदी संजय कुमार ओबीसी कैटेगरी के हैं, तो ओबीसी ओबीसी भाजपा कर तो रही है, लेकिन ओबीसी वोटर भाजपा के साथ जाएगी इसके भाजपा को खुद पता है कि अभी उनके पास ना कोई ओबीसी वोट आ रहा है वहां पे, ना दलित वोट आ रहा है। दलितों को भी भाजपा ने जो लोभ दिया है या प्रलोभन दिया है कि हम सब कैटेगराइजेशन करेंगे, मडिग्गा को जो नहीं मिला है हम दिलवाएंगे उनका हिस्सा सरकारी नौकरियों में जो नहीं मिला है, उसके बावजूद भाजपा को पता है कि जमीन पे हम बहुत वीक हैं, ठीक वैसे ही जैसे आंध्र प्रदेश में भाजपा वीक है। तो तेलंगाना के रास्ते वो केसीआर से अभी बातचीत का रास्ता इन्होंने अब खोल रखा है कि 2024 में हमारी केसीआर से मदद मिल जाए। तो ये भी हो सकता है कि जैसे नवीन पटनायक के साथ एक आपने देखा होगा कि एक एडजस्टमेंट है भारतीय जनता पार्टी का के स्टेट में नवीन पटनायक राज कर रहे हैं, क्योंकि कॉर्पोरेट को नवीन पटनायक सूट करते हैं, कॉर्पोरेट का हिसाब से नवीन पटनायक सारे पॉलिसियां बनाते हैं, और भारतीय जनता पार्टी के भी वही कॉर्पोरेट जो नवीन पटनायक के साथ हैं वही दिल्ली में भाजपा के साथ हैं, तो वो एक ब्रिज बने हुए हैं। तो लगभग इसी तरह का अरेंजमेंट जैसे जगन मोहन के साथ है, बीजू पटनायक के बेटे नवीन पटनायक के साथ है, तो वैसे ही भारतीय जनता पार्टी मेंटली एक एडजस्टमेंट kcr के साथ करने के लिए शायद तैयार है कि आप स्टेट में रहो, अगर दो चार पांच सांसदों की हमें जरूरत पड़ेगी 2024 में तो आप हमारी मदद कर देना। और उसके एवज में kcr ने अपना एक लाभ भी ले लिया है कि फिलहाल ईडी के निशाने पर नहीं है, ईडी के निशाने पे फिलहाल नहीं है। और जब ये बात बाजार में आ गई तो उसके बाद क्या हुआ कि प्रधानमंत्री जी को जब ये पता चला तो प्रधानमंत्री जी पिछले तीन चार दिन से जब उनको लगा कि ये सारा बात मतलब बाहर आ रही है, कुछ हल्ला हंगामा ज्यादा हो रहा है, तो kcr पे बहुत ज्यादा हमलावर हो गए कि कहीं पब्लिक में वाकई में मैसेज ना चला जाए। तो ये एक मतलब कि एक सच्चाई है कि, अ, BJP और kcr के बीच कुछ इंटरनल अरेंजमेंट हुआ है।
जी शुक्रिया संजीव जी। और दोस्तों ये थे Sanjiv Pandey साहब। पूरा वीडियो देखिए, सुनिए, शेयर और सब्सक्राइब करते रहिए। जल्दी मिलता हूँ अगले एपिसोड में। शुक्रिया संजीव, थैंक यू.
नमस्कार सर।